Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबके इस खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड और हम लेकर आए हैं शुभ janmdin. दिनांक 2 November को पैदा हुए लोग, बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयाँ, बहुत सारा प्यार। Love you so much. 2 November को पैदा अगर आप हुए हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत स्पेशल है। ऑब्वियसली आपका ये दोस्त आपके लिए बहुत सारी जानकारियां लेकर के आया है, आप इसका लाभ लीजिएगा। और हाँ, अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है, कंग्रेचुलेशंस, शुभकामनाएं, बहुत सारे बेस्ट विशेष आप दोनों के लिए। आपका, आप एक कपल के रूप में आइडियल बने, आदर्श स्थापित करें, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। 2 November को सूर्योदय के समय ग्रहों की स्थिति क्या थी, आइए जानते हैं एक बार। सूर्य शुक्र एक साथ तुला राशि में है, बृहस्पति बुध वृश्चिक राशि में है, शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर राशि में, राहु कर्क राशि में, चंद्रमा सिंहस्थ है, चंद्रमा मघा नक्षत्र में है। लिहाजा इस वर्ष फल में आज आपका जो महादशा आरंभ हुआ है वो केतु की दशा है। तो आइए बताते हैं सबसे पहले आपकी शिक्षा के विषय में कि आपकी शिक्षा कैसी जाएगी। अगर आप 2 November को पैदा हुए हैं, एक रुकावट आपकी शिक्षा में आ रही है और वो है आपका निगेटिव होना। किताब खोलते ही लगता है जैसे हमसे ना होगा, because of Ketu पकड़ में आ गया है। उपाय हम बताएंगे, चिंता ना करिए। बड़े फैसले टाल दीजिएगा, बड़े एग्जाम्स टाल दीजिएगा, यूपीएससी मत दीजिएगा अगर 2 November को पैदा हुए हैं। हताश मत होइए, ये मत सोचिएगा कि मैंने आपको निगेटिव कर दिया, मैं कुछ देख करके बोल रहा हूँ, इस पर आपको ध्यान देना होगा। अगर आप 2 November को पैदा हुए हैं और आप व्यापार करते हैं तो व्यापार के लिए बिल्कुल सकारात्मक समय है। आप व्यापार को फैला सकते हैं, व्यापार में बड़े रिस्क ले सकते हैं, धन की स्थिति भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और मिल लीजिएगा, बट बड़ा इन्वेस्ट से पहले एक बार बाकी ग्रहों को भी देखना अनिवार्य रहेगा। आपकी कुंडली पर भी असर बहुत कुछ उस पर भी डिपेंड करता है, 75-80% तक।
केतु की दशा है, लिहाजा शक न करिएगा अपने आप पर, जरूर आप अच्छा सोचेंगे। प्राइवेट सेक्टर, पश्चिम दिशा में जनवरी फरवरी में आपका नया जॉब वेट कर रहा है। महिला बॉस के साथ टकराव की स्थिति आ सकती है। शादी के मामले में प्राइवेट सेक्टर वाले अभी टाल दें, समय ठीक नहीं। गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए प्रमोशन का योग मार्च के बाद, और मनचाहा ट्रांसफ़र चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब वाले जो 2 नवंबर को पैदा हुए हैं, तो उसके लिए जनवरी महीना सबसे शुभ रहेगा। कंग्रेचुलेशंस। अगर आज आपका janmdin है और मैरिड लाइफ के विषय में आप जानने की इच्छुक हैं, शादीशुदा जीवन आपका कैसा जाएगा 2 नवंबर को पैदा हुए लोगों के लिए, तो देखिए दाम्पत्य जीवन में किसी अन्य का प्रवेश तो नहीं होगा जिसका डर आपको लग रहा था, लेकिन पति पत्नी के बीच टकराव कई बार पैदा होगा। थोड़ा सा जुकाम का असर हो रहा है। टकराव की स्थिति पति पत्नी के बीच में फरवरी में आरंभ होगा, जो कि अगस्त सितंबर तक बदस्तूर चलता रहेगा। इस बीच में हो सकता है 1-2 महीने के लिए आप लोग सेपरेट भी हो जाएं। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप अपने दाम्पत्य जीवन में एक्सेप्ट न करिएगा, अन्यथा आपका दाम्पत्य जीवन खत्म हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं आपके लव लाइफ के विषय में। अगर आप 2 नवंबर को पैदा हुए हैं और आप लव लाइफ के विषय में जानना चाहते हैं तो बिल्कुल अक्यूरेट, एग्जैक्ट, बेहतरीन समय चल रहा है। लव लाइफ आप अच्छे से एंजॉय करेंगे और धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, जिसका असर आपके लव लाइफ पर पड़ेगा। आप अगर चाहते हैं कि शादी में आपका प्रेमी जीवन कन्वर्ट हो जाए तो यह भी बहुत हद तक संभव है, विचार किया जा सकता है। एक बड़ी सूचना हम आप लोग को देना चाहेंगे। अब से दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर भी हम लाइव आएंगे विषय के साथ, तो दोपहर 2:30 पर याद रखिएगा। बीमारियों के बारे में बता दें, दिनांक 2 नवंबर को पैदा हुए लोगों की बीमारियों की स्थिति, पेट से संबंधित बीमारी बहुत परेशान करेगी और कोई गुप्त बीमारी भी परेशान कर सकती है। क्या करें उपाय इसके लिए?
तीन पीपल का पौधा किसी मंदिर में रखवा दीजिएगा और दो बच्चों को पाठ्य पुस्तक का दान करिएगा। आज अगर आपकी शादी की सालगिरह है तो उसके लिए आपको तीन लौंग शहद के साथ शिवलिंग पर चढ़ाना है पति पत्नी को। अगर आप किसी दूसरे धर्म संप्रदाय से हैं या किसी कारण से ये नहीं चढ़ा सकती हैं, सकते हैं, तो दो बच्चों को खाना खिला दीजिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद आप सबका। तो दोपहर दो बजकर तीस मिनट से भी अब आपको लाइव हम मिला करेंगे डेली इसी चैनल पर। विषय भी आप दे सकते हैं, हमारी कम्युनिटी में जा कर के कुछ नया विषय आपको सजेस्ट करना हो तो आप दे दीजिएगा। और 19 नवंबर के शादी वाले यज्ञ में आप सबका हम स्वागत करते हैं। पूरी जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके इस प्यार के लिए। नमस्कार, श्री राधे। नमस्कार। माता पिता का दर्द एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है। तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियाँ जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएँगे जो santoshi ji के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।